नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शेखर और स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Shikhar study point पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम देखने वाले हैं उत्तराखंड और सामान्य ज्ञान के महत्वपूर्ण प्रश्नों को। इसमें दोस्तों हम देखेंगे कुल यहाँ पर एक सौ उनासी प्रश्नों को। मुझे उम्मीद ही नहीं, पूरा विश्वास भी है कि दोस्तों आप वीडियो को अंत तक जरूर से देखेंगे। पहले हम यहाँ पर देखेंगे B.S. Negi उत्तराखंड पुलिस की बुक से महत्वपूर्ण उत्तराखंड के प्रश्नों को। इसके बाद देखेंगे हम जीके के महत्वपूर्ण प्रश्नों को। तो बने रहेगा दोस्तों अंत तक। तो चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न है दोस्तों यहाँ पर हमारा, सीधे प्रश्न और सीधे उत्तर दोस्तों करने वाले हैं, क्योंकि दोस्तों प्रश्नों की संख्या ज़्यादा है। रिवीजन दोस्तों आपको यहाँ पर करना है। मोलाराम तोमर ने किस शासक को महाप्रचंड भुजदंड कहा था, ये यहाँ पर आपको बताना है। दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा महिपति शाह को कहा था मोलाराम तोमर ने, ये आपको बिल्कुल याद रखना है। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड की तीजन बाई के नाम से प्रसिद्ध है। दोस्तों उत्तराखंड की तीजन बाई किसे कहा जाता है? ये कहा जाता है कबूतरी देवी को। चिपको वुमन दोस्तों कहा जाता है गौरा देवी को। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा उत्तराखंड की Teejan Bai, option number A Kabutri Devi. अगला प्रश्न है, एड गुरु के नाम से प्रसिद्ध है दोस्तों, यह है प्रसून जोशी। अगला प्रश्न है, ब्यूटीफुल गढ़वाल किसकी रचना है? ये यहाँ पर आपको बताना है ब्यूटीफुल गढ़वाल। दोस्तों ये अपने हर जन्मदिन पर कोई ना कोई पुस्तक जरूर निकालते हैं। अपने जन्मदिन पर दोस्तों कोई ना कोई पुस्तक तो जरूर से ये रिलीज करते हैं। बाकी इसके अलावा और भी दोस्तों साल में बहुत सारी पुस्तकें निकालते हैं। इनका नाम है रस्किन बॉन्ड। तो ये आपको याद रखना है, रूम ऑन द रूफ दोस्तों इनकी पहली रचना थी। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा रस्किन बॉन्ड, मसूरी में रहते हैं। अगला प्रश्न है, राज्य की प्रथम महिला फिल्म निर्देशिका कौन है? दोस्तों ये हैं, इसका सही उत्तर हो जाएगा Shalini Shah, option number A, Uttarakhand की पहली महिला फिल्म निर्देशिका। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड के किस जनपद में नैनी सैनी हवाई अड्डा है? तो नैनी सैनी हवाई अड्डा दोस्तों काफी अच्छी जगह है पिथौरागढ़ में। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, बाराहोती किस जिले में स्थित है? बाराहोती दोस्तों किस जिले में स्थित है? इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी दोस्तों, ये चमोली में है। बाराहोती दोस्तों चमोली और पिथौरागढ़ के बीच एक दर्रा है। अगला प्रश्न है, टिहरी को किस शासक ने अपनी राजधानी बनाया था? दोस्तों बनाया था 28 दिसंबर 1815 को। इसका सही उत्तर हो जाएगा option number D Sudarshan Shah. इसका सही उत्तर होगा यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड का लिंगानुपात है। दोस्तों उत्तराखंड का लिंगानुपात है नौ सौ तिरसठ, ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों इसी तरह हम जल्दी जल्दी चलने वाले हैं, बने रहेगा अंत तक। अगला प्रश्न है, Ralam glacier, Hiramati glacier, Namik glacier दोस्तों कहाँ स्थित है? ये आपको सभी ग्लेशियर देखने को मिलेंगे पिथौरागढ़ जनपद में। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका बिल्कुल बिल्कुल सटीक उत्तर।
अगला प्रश्न है, पांडुकेश्वर ताम्रपत्र किस भाषा में लिखे गए हैं? यहाँ पर आपको बताना है पांडुकेश्वर ताम्रपत्र दोस्तों किस भाषा में लिखे गए हैं। संस्कृत इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। दोस्तों एक बार नहीं कई बार हम इन प्रश्नों को देख चुके हैं। सहस्त्रधारा जलप्रपात किस नदी के समीप है? दोस्तों देहरादून में है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, बाल्दी नदी के समीप है, आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है, कौन सा व्यक्ति गुमानी कवि के नाम से प्रसिद्ध है? दोस्तों विख्यात है यह लोक रत्न पंत गुमानी, ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है, गुसाई या गुसैं दोस्तों ये कहा जाता है सुमित्रानंदन पंत को। अगला प्रश्न यहाँ पर हमारा प्रकृति का सुकुमार कवि सुमित्रानंदन पंत को। अगला प्रश्न है, व्यास गुफा स्थित है। दोस्तों व्यास गुफा स्थित है बद्रीनाथ में, ऑप्शन नंबर ए होगा इसका बिल्कुल सटीक उत्तर। अगला प्रश्न है, कुमाऊं परिषद का गठन कब हुआ था? जल्दी से यहाँ पर आपको बताना है। कुमाऊं परिषद का गठन दोस्तों हुआ था 30 सितंबर 1916 को, और सारे अधिवेशन दोस्तों आपको याद कर लेने हैं क्योंकि एक एक नंबर दोस्तों आपके लिए महत्वपूर्ण है। अगला प्रश्न है, चित्रकांठा बुग्याल किस जनपद में है? दोस्तों चित्रकांठा बुग्याल हो जाएगा चमोली, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है दोस्तों आभूषण से प्रश्न है, सुधमन कड़वा आभूषण पहना जाता है, ये आपको यहाँ पर बताना है। सुधमन कड़वा आभूषण दोस्तों पहना जाता है, पैर में पहना जाता है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका सटीक उत्तर। अगला प्रश्न है, मानव उत्थान सेवा समिति के संस्थापक दोस्तों कौन है? सतपाल महाराज हैं, बिल्कुल आपको याद रखना होगा। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, कुमाऊनी बोली के प्रथम भाषा वैज्ञानिक कौन थे? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों option number A Ganga Dutt Upreti. बिल्कुल आपको मोहजबानी याद रखना है। कुमाऊनी बोली के प्रथम भाषा वैज्ञानिक दोस्तों कौन थे? गंगादत्त उप्रेती, आपको याद रखना है। अल्मोड़ा के थे दोस्तों गंगादत्त उप्रेती। इनकी दोस्तों कोई एक पुस्तक का नाम कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइएगा क्योंकि हम इसे दोस्तों कई बार देख चुके हैं। अगला प्रश्न है, नागदेव ताल स्थित है दोस्तों रानीखेत अल्मोड़ा में स्थित है नागदेव ताल। अगला प्रश्न है दोस्तों यहाँ पर हमारा, कौन सा नगर मंदिरों की नगरी के नाम से प्रसिद्ध है? ये यहाँ पर आपको बताना है दोस्तों। मंदिरों की नगरी कुमाऊं का खजुराहो ये कहा जाता है द्वाराहाट को। द्वाराहाट दोस्तों अल्मोड़ा में है। अगला प्रश्न है, वैसे कटारमल, विभांडेश्वर, जागेश्वर सभी के सभी अल्मोड़ा जनपद में स्थित हैं। राज्य स्तरीय ऊर्जा पार्क स्थित है, ये आपको यहाँ पर बताना है। राज्य स्तरीय ऊर्जा पार्क दोस्तों ये देहरादून में है, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, रिवर राफ्टिंग के लिए उत्तराखंड में स्थान है। रिवर राफ्टिंग के लिए उत्तराखंड में दोस्तों यहाँ पर आपको बताना है कोडियाला, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, खलंगा मेला दोस्तों लगता है देहरादून में, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल आसान है। झंडा मेला दोस्तों केबीसी में तक प्रश्न पूछा गया था, देहरादून में लगता है। प्रसिद्ध टपकेश्वर मंदिर दोस्तों कहाँ है? प्रसिद्ध टपकेश्वर महादेव मंदिर दोस्तों ये आपको देखने को मिलेगा देहरादून में, ऑप्शन नंबर डी।
अगला प्रश्न है, उत्तराखंड का सर्वाधिक वर्षा वाला क्षेत्र दोस्तों यह है नरेंद्र नगर टिहरी गढ़वाल। तो नरेंद्र नगर टिहरी गढ़वाल दोस्तों उत्तराखंड का चेरापूंजी भी कहा जाता है। उत्तराखंड का राज्य पक्षी दोस्तों बिल्कुल आसान है, राज्य पक्षी दोस्तों ये हो जाएगा मोनाल, ऑप्शन नंबर बी मोर नहीं करना है, मोनाल हो जाएगा इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, कालू तड़ागी किस राजा का सेनापति था? जल्दी से यहाँ पर आपको बताना है कालू तड़ागी किस राजा का सेनापति था। तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा सोमचंद, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, 1919 के अमृतसर कांग्रेस अधिवेशन में भाग लिया था दोस्तों, एक तो लिया था बैरिस्टर मुकुंदीलाल ने और साथ ही नाम याद रखिए अनुसुईया प्रसाद बहुगुणा का। तो ये नाम आपको याद रखना है, एग्जाम में प्रश्न बनेगा। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, सोम का भांडा नामक स्थल दोस्तों ये देवलगढ़ पौड़ी में है। अगला प्रश्न है, केदारजू कहा जाता है, केदारजू दोस्तों ये केदारनाथ आपको नहीं करना है, केदारजू दोस्तों कहा जाता है थल केदार को, और ये थल केदार है पिथौरागढ़ जनपद में, ये आपको याद रखना है। केदारनाथ को दोस्तों भृगतुंग कहा गया है, ये भी आपको याद रखना है पुराणों में। अगला प्रश्न है, राज्य का पहला आरोग्य शहर स्थित है, जल्दी से यहाँ पर आपको बताना है दोस्तों ये हो जाएगा Rishikesh, option number A. Diwan Singh Bhakuni का संबंध है दोस्तों, इनका संबंध है औषधि विज्ञान से, बिल्कुल आपको मोहन जबानी याद रखना है। अगला प्रश्न है, भुवनेश्वरी मेला कहाँ आयोजित होता है? जल्दी से यहाँ पर आपको बताना है भुवनेश्वरी मेला कहाँ आयोजित होता है दोस्तों ये हो जाएगा पौड़ी गढ़वाल में, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका बिल्कुल बिल्कुल सटीक उत्तर। बिरमा, गागस, बीनो किसकी सहायक नदियां हैं दोस्तों? ये पश्चिमी रामगंगा की हैं, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका सटीक उत्तर। रणवीर सिंह बिष्ट का संबंध है दोस्तों, रणवीर सिंह बिष्ट का संबंध है चित्रकला से, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी पेंटिंग यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, भूमक उड्यार स्थित है। जल्दी से दोस्तों यहाँ पर आपको बताना है भूमक उड्यार स्थित है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा, ये आपको देखने को मिलेगा दोस्तों टिहरी गढ़वाल में। भूमक उड्यार कहाँ है? तो टिहरी गढ़वाल में है। पिंडर नदी का उद्गम स्थल है दोस्तों, पिंडर नदी पिंडारी ग्लेशियर बिल्कुल आसान है। मिलम ग्लेशियर दोस्तों गोरी नदी निकलती है, ये आपको याद रखना, गोरी गंगा निकलती है, ये आपको याद रखना है। पिंडर नदी दोस्तों ये हो जाएगा पिंडारी ग्लेशियर, बिल्कुल आसान है। अगला प्रश्न है, हरिद्वार पर आधारित पुस्तक न्यूज इन इंडिया लिखी है। दोस्तों पूछा जा चुका है प्रश्न एग्जाम में, हरिद्वार पर आधारित न्यूज इन इंडिया पुस्तक के लेखक हैं, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा जॉब फ्रांसिस व्हाइट, बोले तो option number A, A for Almora इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, श्री नंदा देवी राजजात यात्रा किस गांव से प्रारंभ होती है? प्रश्न जरूर छपेगा एग्जाम में। कासुआ गांव दोस्तों आपको याद रखना है, चमोली जनपद में। अगला प्रश्न है, राज्य में कौन सी जनजाति भूमसेन देवता की पूजा करती है? जल्दी से दोस्तों यहाँ पर आपको बताना है भूमसेन देवता की दोस्तों कौन सी जनजाति पूजा करती है। ये हो जाएगा बोक्सा, बोले तो ऑप्शन नंबर बी। धनुष तीर्थ दोस्तों कहा गया है। दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा देवप्रयाग। देवप्रयाग दोस्तों समस्त तीर्थों का शिरोमणि, समग्र पापों का विनाशक ये भी कहा गया है। देवप्रयाग में दोस्तों भागीरथी और अलकनंदा का दोस्तों संगम होता है। देवप्रयाग में दोस्तों भगवान राम ने तपस्या की थी। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, तीलू रौतेली की घोड़ी का नाम क्या था? दोस्तों ये था बिंदुली। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका बिल्कुल सटीक उत्तर। तीलू रौतेली की घोड़ी का नाम दोस्तों क्या था? बिंदुली था। ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड की जगवाल फिल्म किस भाषा में बनी हुई है? जबरदस्त प्रश्न है, एग्जाम में छप सकता है प्रश्न है। तो गढ़वाली दोस्तों आपको याद रखना है। उत्तराखंड की जगवाल फिल्म दोस्तों यह है गढ़वाल भाषा की, गढ़वाली भाषा की पहली फिल्म। कुमाऊं की दोस्तों हो जाएगा मेघा आ। अगला प्रश्न है, राज्य में दाकुनी नृत्य कहाँ किया जाता है? दोस्तों पूछा गया था ये प्रश्न, तो दाकुनी नृत्य दोस्तों किया जाता है, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी चमोली में, चमोली में। अगला प्रश्न है, स्वर्णताल का पुराना नाम है दोस्तों यह है भालू बांध का, रानीखेत में है, 1903 में दोस्तों ये बना था। तो कुछ चीजें दोस्तों जैसे भालू बांध दोस्तों वहां पर जब मैं गया था रानीखेत में है तो 1903 वहां पर बोर्ड लगा था। तो कुछ चीजें दोस्तों इस तरह से याद हो जाती हैं। अगला प्रश्न है, आपको भी दोस्तों होती होंगी जब आप कहीं भी जाते हैं। अगला प्रश्न है, कलाविदों का शिरोमणि दाता किस शासक को कहा जाता है? कलाविदों का शिरोमणि दोस्तों ये कहा जाता है सुदर्शन शाह, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। कलाविदों का शिरोमणि दोस्तों कहा जाता है महाराजा सुदर्शन शाह को। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड का जड़ी बूटी शोध संस्थान किस जनपद में स्थित है? दोस्तों चमोली में है, गोपेश्वर में है, उन्नीस सौ नवासी में इसकी स्थापना हुई थी। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड में सबसे बड़ा राष्ट्रीय राजमार्ग दोस्तों पहले तक था एन एच अट्ठावन, अब दोस्तों इसका नाम हो गया एन एच जीरो सात। तो ये आपको याद रखना है। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अट्ठावन दोस्तों नहीं आएगा, जीरो सात अब याद रखिए। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड का सर्वाधिक नगरीकृत जनपद कौन सा है? जल्दी से दोस्तों यहाँ पर आपको बताना है। उत्तराखंड का सर्वाधिक नगरीकृत जनपद दोस्तों ये हो जाएगा यहाँ पर हमारा option number D Dehradun. Shikhar fall दोस्तों कहाँ है? दोस्तों ये देहरादून में है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका सही उत्तर। शिखर फॉल दोस्तों ये है देहरादून में। और शिखर_Study_Point दोस्तों अल्मोड़ा में। अगला प्रश्न है, टिहरी का घंटाघर कीर्ति शाह ने किसकी याद में बनाया था? ये आपको यहाँ पर बताना है। टिहरी का घंटाघर कीर्ति शाह ने दोस्तों महारानी विक्टोरिया की दोस्तों याद में बनाया था, अठारह सौ सतानबे की दोस्तों ये बात है। अगला प्रश्न है, माणा पास दोस्तों बिल्कुल आसान है, चमोली में है, ऑप्शन नंबर सी।
उत्तराखंड की सबसे गहरी झील झील यहाँ पर पूछी गई है दोस्तों, उत्तराखंड की सबसे गहरी झील कौन सी है? द्रोण सागर उधम सिंह नगर, गिरिताल उधम सिंह नगर, नैनीताल नैनीताल अपना, नौकुचिया ताल ये भी नैनीताल में है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों ये है नौकुचिया ताल, नौ कोनों वाला ताल। ऐसा दोस्तों कहा जाता है कि जिसने नौ कोने एक साथ देख लिए फिर दोस्तों उसकी मृत्यु हो जाती है, ऐसा कहा जाता है कि उदंती है। बाकी कहते हैं कि लोग सात ताल ही दोस्तों इससे दिखाई देते हैं, बाकी मैं भी नहीं गया हूँ फिलहाल, आप गए हैं तो बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में, बाकी और चीज़ें जो भी हैं। बाकी बुक में तो खैर खैर एग्जाम की दृष्टि दोस्तों इतना ही आपको याद रखना। अगला प्रश्न है, निम्न में से उत्तराखंड का कौन सा लोक नृत्य यूनेस्को की अमूर्त सांस्कृतिक धरोहर में शामिल है? जबरदस्त प्रश्न है दोस्तों, ये हो जाएगा रम्माण। रम्माण को दोस्तों किया गया था शामिल 2 अक्टूबर 2009 को यूनेस्को की अमूर्त सांस्कृतिक सूची में, चमोली में होता है। अगला प्रश्न है, क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तराखंड का सबसे बड़ा नेशनल पार्क। बिल्कुल आसान है दोस्तों, तेईस नब्बे वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है, उत्तरकाशी जनपद में स्थित है और इसका नाम है दोस्तों गंगोत्री राष्ट्रीय पार्क। बोले तो ऑप्शन नंबर ए होगा इसका बिल्कुल बिल्कुल सटीक उत्तर। राजाजी राष्ट्रीय पार्क दोस्तों ये देहरादून, हरिद्वार, पौड़ी में फैला हुआ है। गोविंद राष्ट्रीय पार्क दोस्तों उत्तरकाशी में है। नंदा देवी चमोली में है। गेंडा किस चंद शासक का सेनापति था? दोस्तों लक्ष्मी चंद का था। अगला प्रश्न है, किस शासक द्वारा चंद को गरुड़ की उपाधि दी गई? गरुड़ ज्ञान चंद दोस्तों फिरोज शाह तुगलक ने दी थी। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है, गोलू देवता द गॉड ऑफ जस्टिस पुस्तक के लेखक हैं। दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा गोलू देवता द गॉड ऑफ जस्टिस पुस्तक के लेखक हैं सीएम अग्रवाल। बोलो गोलू देवता की जय। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। सप्त सिंधु देश का प्रयोग किसके लिए किया गया था, ये आपको यहां पर बताना है। तो सप्त सिंधु देश दोस्तों ये होता था गढ़वाल के लिए, बोले तो ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है दोस्तों यहाँ पर हमारा रथी देवता का मंदिर स्थित है। रथी देवता दोस्तों टिहरी में है, टिहरी में। अगला प्रश्न है, मारछा एवं तोलछा किस जनजाति से संबंधित है? दोस्तों ये भोटिया की उपजाति है। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका सही उत्तर। चमोली जनपद में दोस्तों ये रहती है, याद रखिएगा। पौण टूटी क्या था दोस्तों? एक प्रकार का कर हुआ करता था ये। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका बिल्कुल सटीक उत्तर। उत्तराखंड के रहस्य ताल दोस्तों रहस्यमयी ताल कौन सा है? रूपकुंड है, चमोली में है, याद रखेगा। हिमालय गजेटियर के प्रसिद्ध ब्रिटिश लेखक कौन हैं? जल्दी से दोस्तों यहां पर आपको बताना है। हिमालय गजेटियर के प्रसिद्ध ब्रिटिश लेखक दोस्तों ये हो जाएंगे E Atkinson, option number B. सन 2011 के अनुसार उत्तराखंड का जनसंख्या घनत्व दोस्तों यह है 189, ऑप्शन नंबर सी।
चिपको आंदोलन किसकी सुरक्षा के लिए आरंभ किया गया था? दोस्तों जगह वन, वनों को बचाने के लिए शुरू हुआ था दोस्तों चिपको आंदोलन। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड का सबसे बड़ा हिमनद, दोस्तों ये हो जाएगा गंगोत्री, बिल्कुल आसान है। सबसे बड़ा ग्लेशियर दोस्तों कौन सा है? गंगोत्री है, उत्तरकाशी में। मिलम जोहारा दोस्तों पिथौरागढ़ में, कफनी बागेश्वर, सुंदर ढूंगा, सुंदर ढूंगी ये, ये बागेश्वर में है और मिलम दोस्तों पिथौरागढ़ में है। अगला प्रश्न है, किस वर्ष यूनेस्को द्वारा नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व, रिजर्व को वैश्विक धरोहर स्थल घोषित किया गया? दोस्तों ये किया गया था 1988 में। फूलों की घाटी को 14 जुलाई 2005 को। दोनों आपको दोस्तों याद रखने हैं। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, निम्नांकित में से कौन स्वतंत्रता सेनानी नहीं था? महावीर त्यागी, देहरादून का सुल्तान इनको कहा जाता है, बिल्कुल थे। गढ़वाल का चंदन, हेमती नंदन बहुगुणा, गोविंद वल्लभ महाराष्ट्र, दोस्तों ये गोविंद वल्लभ इनके साथी इनको पुकारते थे बल। तो गोविंद वल्लभ पंत दोस्तों बहुत बड़ा नाम उत्तराखंड के लिए, उत्तर प्रदेश के पहले दोस्तों मुख्यमंत्री बने। उत्तराखंड के दोस्तों अभी तक एकमात्र व्यक्ति की जिन्हें भारत रत्न से दोस्तों सम्मानित किया गया था उन्नीस सौ सत्तावन में। तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों स्वतंत्रता सेनानी नहीं था दोस्तों, इसका सही उत्तर गौरा देवी, क्योंकि दोस्तों गौरा देवी हैं चिपको वुमेन। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है दोस्तों यहाँ पर हमारा, उत्तराखंड के किस जिले में जनसंख्या घनत्व सर्वाधिक है? तो ये यहाँ पर आपको बताना है। अब दोस्तों जहां ज्यादा जनसंख्या होगी तो वहीं तो जन जनसंख्या घनत्व ज्यादा होगा। दोस्तों ये हो जाएगा हरिद्वार। अब हरिद्वार का दोस्तों क्षेत्रफल अल्मोड़ा उत्तरकाशी के मुकाबले दोस्तों बहुत कम है, लेकिन दोस्तों हरिद्वार की जनसंख्या सबसे ज़्यादा है। अगली बार दोस्तों जब 2021 वाले जनगणना के आंकड़े आएंगे तब वो देखने वाली बात होगी कि बहुत, अगर साक्षरता में बात करें तो बहुत कुछ बदलाव हमें देखने को मिलेगा। वो तो खैर जब आएगा तब आएगा, लेकिन अभी फिलहाल इतना याद रखिए हरिद्वार दोस्तों सर्वाधिक जनसंख्या भी हरिद्वार की है और जनघनत्व भी दोस्तों ये हरिद्वार का ही है। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, पंचेश्वर बांध किस नदी के ऊपर प्रस्तावित है? दोस्तों काली नदी के ऊपर है, ऑप्शन नंबर सी। कामेट पर्वत की ऊंचाई, दोस्तों कामेट पर्वत की ऊंचाई है सतहत्तर छप्पन मीटर। अब आपको दोस्तों ये फीट में भी बदलना आना चाहिए, तो इसका सही उत्तर दोस्तों पच्चीस हजार चार सौ तेरह फीट। नंदाकिनी नदी अलकनंदा में मिलती है दोस्तों, नंदप्रयाग, बिल्कुल आसान है। धागुली दोस्तों ये पहनते हैं हाथ में, ऑप्शन नंबर डी होगा इसका सही उत्तर। किस स्थान को महात्मा गांधी ने मिनी स्विट्जरलैंड कहा था, ये आपको यहाँ पर बताना है। तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा पिथौरागढ़ को कहा था, तो मोहजमानी याद रखिएगा। और भारत का स्विट्जरलैंड दोस्तों ये कहा था कौसानी को। अगला प्रश्न है, कौन सा स्थान देहरादून में नहीं है? दोस्तों जागेश्वर ये अल्मोड़ा जनपद में है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका सही उत्तर। बाकी गुच्चू पानी देहरादून में है, कालू सिद्ध, लक्ष्मण सिद्ध ये सभी दोस्तों देहरादून में।
उत्तराखंड में किस जनपद की जनसंख्या सबसे कम है? दोस्तों हरिद्वार की सबसे ज्यादा है, देहरादून भी है, पिथौरागढ़ भी है, रुद्रप्रयाग इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। इंदिरा अम्मा भोजनालय योजना कब प्रारंभ की गई थी? जल्दी से दोस्तों यहाँ पर आपको बताना है 15 अगस्त 2015 को। झोड़ा नृत्य को पिथौरागढ़ में क्या कहते हैं? झोड़ा नृत्य को दोस्तों कहते हैं भ्योनी, ऑप्शन नंबर ए। नवाघाट स्थित है दोस्तों, ये कहाँ स्थित है नवाघाट? ये है ऋषिकेश में, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका बिल्कुल सटीक उत्तर। अगला प्रश्न है national academy of public administration दोस्तों 1 सितंबर उन्नीस सौ उनसठ को इसकी स्थापना हुई थी और ये दोस्तों मसूरी में स्थित है, याद रखना आपको बिल्कुल। अगला प्रश्न है प्रसिद्ध दून स्कूल की स्थापना किसने की थी? सी आर दास ने की थी, आपको याद रखना है सी आर दास ने की थी, बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है, एग्जाम में बनेगा प्रश्न। चिपको आंदोलन की सक्रिय कार्यकर्ता गौरा देवी का जन्म दोस्तों हुआ था 1925 में और कहाँ हुआ था दोस्तों? ये हुआ था चमोली के लाता गांव में, ये आपको याद रखना है। नाकुरी गांव के दोस्तों प्रसिद्ध हैं कौन? बचेंद्री पाल। अगला प्रश्न है, नाकुरी गांव उत्तरकाशी में पड़ता है। अगला प्रश्न है गौचर मेला कब प्रारंभ हुआ था? दोस्तों 1943 में डिप्टी कमिश्नर दोस्तों बर्नेडी के द्वारा ये शुरू किया गया था। अगला प्रश्न है सहजफर किस नगर का प्राचीन नाम है? दोस्तों ये हो जाएगा जसपुर का है, जसपुर उधम सिंह नगर में है, ऑप्शन नंबर सी। उत्तराखंड का राज्य खेल दोस्तों ये हो जाएगा राज्य खेल हॉकी, क्रिकेट, बैडमिंटन दोस्तों ऑप्शन नंबर डी होगा इसका सही उत्तर। उत्तराखंड का जो हमारा दोस्तों राज्य खेल है वो है दोस्तों फुटबॉल, क्योंकि यहाँ पर कोई ऑप्शन में नहीं है, जिसे कि दोस्तों 2011 में घोषित किया गया था। उत्तराखंड का राज्य खेल 2011 में दोस्तों घोषित किया गया था, यह है फुटबॉल। अगला प्रश्न है सोर घाटी किस जनपद के लिए प्रयुक्त होता है? दोस्तों ये पिथौरागढ़ को कहा जाता है सोर घाटी। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा जिम कार्बेट नेशनल पार्क की स्थापना हुई थी दोस्तों 8 अगस्त 1936 में हुई थी जिम कार्बेट नेशनल पार्क की स्थापना। बिल्कुल दोस्तों आपको मोहजबानी याद रखना है। अगला प्रश्न है चारण नामक चारण उपनाम से कौन जाने जाते हैं? दोस्तों चारण कहा जाता है शिवप्रसाद डबराल को, शिवप्रसाद डबराल को दोस्तों कहा जाता है चारण। अगला प्रश्न है भगवान शिव और पार्वती की अष्टधातु की मूर्ति कहाँ से प्राप्त हुई है? जबरदस्त दोस्तों प्रश्न है, ये हुई है जागेश्वर से, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है उत्तराखंड में अर्थव्यवस्था के लिए आय का प्रमुख स्रोत नहीं है। तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा फिल्म उद्योग। दोस्तों हालांकि अब फिल्मों को भी बढ़ावा मिल रहा है उत्तराखंड में, धीरे धीरे ये भी हो जाएगा। बाकी वन संपदा है, पर्यटन है, खनन है। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड का थार कहते हैं। दोस्तों उत्तराखंड का थार कहते हैं रानीखेत, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। चिपको आंदोलन प्रारंभ हुआ था दोस्तों रैणी गांव चमोली से प्रारंभ हुआ था। घुत्तू दोस्तों टिहरी में है। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, गोरखाओं के शासन में मिझारी कर किससे लिया जाता था? जबरदस्त प्रश्न है दोस्तों। गोरखाओं के शासन में मिझारी कर दोस्तों एक तो जागरिया जो ब्राह्मण होते थे उनसे लिया जाता था और शिल्पकारियों से भी दोस्तों लिया जाता था, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, गणदेश सेवा संघ का गठन किसने किया? श्रीदेव सुमन ने किया था, बिल्कुल याद रखेगा, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड में मूल्य संवर्धित कर वैट लागू होने की तारीख है दोस्तों। उत्तराखंड बाईसवां राज्य था वैट लागू करने वाला, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा एक अप्रैल 2005, ऑप्शन नंबर डी। पातर नचौड़िया स्थान किस जनपद में स्थित है दोस्तों? ये चमोली जनपद में स्थित है। नंदा राजजात यात्रा दोस्तों प्रयुक्त ये होता है, यहाँ से दोस्तों महिलाएं आगे नहीं जाती हैं इस स्थान से। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, टिहरी रियासत की राजधानी टिहरी नगर की स्थापना कब हुई? दोस्तों ये हुई थी 28 दिसंबर 1815 को। टिहरी रियासत की राजधानी दोस्तों टिहरी की स्थापना हुई थी 28 दिसंबर 1815 को। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, बूट चौलाधारी सूर्य भगवान मंदिर किस जनपद में स्थित है दोस्तों? ये है अल्मोड़ा में। पटवारी में दोस्तों सिलेक्शन के बाद जरूर आप अल्मोड़ा आएंगे और जरूर से दोस्तों वहां से लगभग की सात आठ किलोमीटर की दूरी पर है, तो जरूर से आप यहाँ आएंगे। तो बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, अब यहाँ से दोस्तों हमारे जीके के प्रश्न शुरू हो गए हैं, तो बने रहेगा दोस्तों अंत तक। पहला प्रश्न है दोस्तों, ये प्रश्न पूछे जा चुके हैं किसी न किसी एग्जाम में। कौन सा क्षेत्र प्राचीन काल में मगध नाम से जाना जाता था? तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा गंगा का दक्षिणी क्षेत्र, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अलग तरीके से दोस्तों प्रश्न यहाँ पर पूछा गया है। अगला प्रश्न है, भरत लोगों का एक समूह था जिसका उल्लेख ऋग्वेद में मिलता है, वे रहते थे दोस्तों, वो रहते थे उत्तर पश्चिम भारत में, उत्तर पश्चिम भारत में, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है, ऋग्वेद की मूल रचना किस भाषा में हुई है दोस्तों? संस्कृत में हुई है, बिल्कुल आसान है, गलती यहाँ पर आपको नहीं करनी है, फ्री में नंबर मिलेगा अगर आप इसमें गलती करते हैं तो फिर नुकसान भी होगा। तो ऋग्वेद की मूल रचना दोस्तों संस्कृत में हुई है, तो याद रखिएगा।
लक्षद्वीप द्वीप समूह में स्थित है। जल्दी से दोस्तों यहाँ पर आपको बताना है लक्षद्वीप कहाँ स्थित है। दोस्तों ये हो जाएगा अरब सागर में, आपने मैप में देखा होगा, तो ये हो जाएगा अरब सागर में स्थित है लक्षद्वीप द्वीप समूह, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, ब्राजील में पाया जाने वाला कंपास है। दोस्तों यहाँ पर आपको बताना है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा एक उष्णकटिबंधीय घास दोस्तों मैदान है कंपास, जो कि दोस्तों पाया जाता है ब्राजील में। बिल्कुल आपको मोहजमानी याद रखना है। कोलकाता बंदरगाह पर है दोस्तों, बंगाल की खाड़ी पर। भागीरथी दोस्तों, भागीरथी तो अपने यहाँ वाली है, हुगली, गंगा सागर या बंगाल की खाड़ी। दोस्तों ये हो जाएगा हुगली नदी। कोलकाता बंदरगाह दोस्तों ये हुगली नदी पर है, बिल्कुल आसान है। अगला प्रश्न है, संसार में किस महाद्वीप पर सबसे कम जनसंख्या है? दोस्तों बिल्कुल आसान है, ऑस्ट्रेलिया इसका सही उत्तर होगा। संसार में किस महाद्वीप पर सबसे कम जनसंख्या है? तो ऑस्ट्रेलिया इसका हमारा सही उत्तर होगा। सबसे ज्यादा अपना एशिया, जहां की दोस्तों हम लोग रहते हैं। अगला प्रश्न है, लद्दाख में पाए जाने वाले कंपास हैं, ये आपको यहाँ पर बताना है। लद्दाख में पाए जाने दोस्तों ये क्या है? बौद्ध विहार, बौद्ध मंदिर है। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका बिल्कुल सटीक उत्तर। अगला प्रश्न है, समाचार पत्र के महत्वपूर्ण होने का एक कारण है। दोस्तों ये हिंदी का प्रश्न यहाँ पर आ गया है, तो लोकमत को सरकार तक पहुंचाना इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। संस्कृति शब्द में एक प्रत्यय लगने पर बनेगा दोस्तों सांस्कृतिक बनेगा। देखिए ये गलत लिखा है, ये गलत लिखा है, ये गलत लिखा है। सांस्कृतिक इसका सही उत्तर हो जाएगा संस्कृति में एक प्रत्यय, तो ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड में किस साल, सॉरी भारत में, अब दोस्तों हर बार उत्तराखंड पढ़ पढ़कर हर बार वहां से उत्तराखंड ही निकलता है, तो भारत में किस साल बाल विवाह निषेध अधिनियम पारित किया गया? जबरदस्त दोस्तों प्रश्न है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा अठारह सौ उनतीस होगा या उन्नीस सौ उनतीस होगा, ये आप बताएगा कमेंट बॉक्स में। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, सत्य शोधक समाज की स्थापना किसने की थी? दोस्तों ज्योतिबा फुले ने की थी अठारह सौ तिहत्तर में। गुलामगिरी दोस्तों इनकी पुस्तक है, वो भी आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है, कर्क रेखा निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य से गुजरती है? महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, उड़ीसा या उत्तर प्रदेश? दोस्तों यहाँ पर आपको बताना है। कर्क रेखा दोस्तों भारत के आठ राज्यों से दोस्तों गुजरती है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पर हमारा एमपी दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, पारिभाषिक शब्द में प्रत्यय है दोस्तों, एक प्रत्यय लगेगा, पारिभाषिक में एक प्रत्यय लगेगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका सही उत्तर। दिमाग का पर्यायवाची शब्द नहीं है दोस्तों, मगज में कुछ घुसा कि नहीं घुसा? मगज में तो घुस गया, मगज में दोस्तों बुद्धि बिल्कुल है, मस्तिष्क तो है ही है दोस्तों, ये हो जाएगा सील नहीं है, ऑप्शन नंबर डी।
सार्थक का विलोम शब्द दोस्तों ये होगा निरर्थक होगा, ऑप्शन नंबर सी, सार्थक का क्या होगा? निरर्थक होगा। अगला प्रश्न है, भाषा से ही हम सार्थक अवधारणाएं बनाते हैं, वाक्य में निपात है। निपात दोस्तों अतिरिक्त बल देने के लिए प्रयुक्त किया जाता है ही। भाषा से ही, भाषा से हम सार्थक अवधारणाएं बनाते हैं, ये तो हमने इस तरह से कहा साधारण में, लेकिन दोस्तों भाषा से ही, ही दोस्तों आ गया तो निपात आ गया, तो अतिरिक्त बल देने के लिए दोस्तों हमने इसका प्रयोग किया, ये हो जाएगा ही। तरंग का बहुवचन रूप क्या होगा? तरंग का दोस्तों बहुवचन क्या होगा? ये हो जाएगा तरंग है, बिल्कुल आसान है, तरंगाएं, तरंगी, तरंगो, ये वैसे भी नहीं होंगे। अब दोस्तों यहाँ पर आपके चार प्रश्न बनने वाले हैं, एक साथ दोस्तों चार प्रश्न आपके बनने वाले हैं। अब देखिए दोस्तों कोई ना कोई आपको जोर से आता होगा। देखिए मेघदूत कालिदास की है, बिल्कुल आसान है। हर्षचरित दोस्तों ये बाणभट्ट की है, और आर्यभट्टियम दोस्तों ये आर्यभट्टियम तो आर्यभट्ट की होगी फिर, बिल्कुल आसान है। सुश्रुत संहिता दोस्तों ये है सुश्रुत की, तो ये आपको याद रखना है, बाकी ये सब मैंने आपको बताई दिए हैं। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, यह नारा किसने दिया कि स्वतंत्रता मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और इसे मैं लेकर रहूंगा? कई बार दोस्तों ये प्रश्न आ चुका है एग्जाम में, बाल गंगाधर तिलक इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, लोकसभा के प्रत्येक सत्र का प्रथम घंटा से शुरू होता है। प्रथम घंटा दोस्तों किससे शुरू होता है? ये होता है ऑप्शन नंबर सी नहीं होगा दोस्तों इसका सही उत्तर, इसका सही उत्तर होगा डी, प्रश्नकाल से। शून्यकाल नहीं दोस्तों, शून्यकाल उसके बाद होता है, ये हो जाएगा प्रश्नकाल, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है, सभी भारतीयों को मतदान का अधिकार होना चाहिए, उनका सामाजिक आर्थिक स्तर कुछ भी हो, यह विचार दिया गया दोस्तों, ऐसा विचार किसका था? ये था बी आर अंबेडकर का। बहुत से उन्हें महात्मा गांधी टिक किया, लेकिन दोस्तों यहाँ पर आपका गलत हो गया है, बी आर अंबेडकर का था दोस्तों, ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है, विज्ञान में एक प्रत्यय लगाने से दोस्तों ये बनेगा वैज्ञानिक, बिल्कुल आसान है, देखिए वैज्ञानिक, वैज्ञानिक, वैज्ञानिक। अब दोस्तों दो यहाँ पर सेम ही हो गए हैं, फिलहाल इसको डिलीट कर देते हैं, तो वैज्ञानिक इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, परीक्षा प्रश्न गलती शब्द के बहुवचन है। परीक्षा दोस्तों हमारी परीक्षा होने वाली है, हमारी परीक्षाएं दोस्तों होने वाली, परीक्षाएं, तो परीक्षाएं दोस्तों यहाँ पर ये सभी में है। प्रश्न का दोस्तों प्रश्न प्रश्न नहीं होगा, प्रश्न का भी दोस्तों प्रश्नों होगा। अब इन दो ऑप्शनों में गलतियां, हमने गलतियों, गलतियां या गलतियों दोस्तों ये होगा, परीक्षा का होगा परीक्षाएं, प्रश्न का होगा प्रश्नों, गलती का होगा गलतियां, ये होगा ऑप्शन नंबर सी।
अपनी खुद की और अपने विद्यार्थियों वाक्य में सर्वनाम है। अपनी खुद की और अपने विद्यार्थियों, इतना ही है क्या ये वाक्य? अपनी खुद की और अपने विद्यार्थियों वाक्य में सर्वनाम। खुद के लिए दोस्तों निजवाचक होता है, हमको सिर्फ इतना ही चाहिए बस। खुद के लिए दोस्तों जहां पर भी आए निजवाचक आपको टिक करना है, प्रश्न आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से किस सुल्तान ने अनाज को शहर के बाजारों में भेजने के लिए बंजारों का प्रयोग किया? जल्दी से यहाँ पर आपको बताना है दोस्तों, ये जगह अलाउद्दीन खिलजी, बोले तो ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्यों का संयोजन त्रिविभाजन में शामिल था? जबरदस्त प्रश्न है दोस्तों, इसका सही उत्तर जाएगा पहले नंबर पर आएगा राष्ट्रकूट, फिर उसके बाद पाल, फिर आएगा गुज्जर प्रतिहार। जबरदस्त प्रश्न एग्जाम में छपेगा। किस पर ब्रिटिश संसद पर महाभियोग लगाया गया? दोस्तों पूछा गया था, ये प्रश्न एग्जाम में बनता है। वॉरेन हेस्टिंग्स इसका सही उत्तर होगा। किस पर ब्रिटिश संसद द्वारा महाभियोग लगाया गया था दोस्तों? ये हो जाएगा Warren Hastings, option number D. अगला प्रश्न है दोस्तों यहाँ पर हमारा, निम्नलिखित में से ग्रहों का कौन सा संयोजन गैसीय ग्रह कहलाता है? जबरदस्त दोस्तों प्रश्न है। सबसे पहले दोस्तों गुरु बृहस्पति, शनि, यूरेनस, नेपच्यून, ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए।